आज हमने दो परकार की हसी पड़ी है, पहली हसी कौन सी पड़ी है? कि परमेश्वर ने प्रफुलित किया, एक हसी हमने ये पड़ी, अब्रा हमने उसका नाम इजहाक रखा, ये भी एक हसी है, तीसरी हसी हमने नो आय तक ही पड़ ली, जो मिस्री हाजिरा का बेटा उसके हसी हसी लाफ्टर प्रफुलित मिलेगा, लेकिन इबरानी भाषा में हमें सही तरह से मिलता है, इबरानी भाषा में नो आयत में लिखा, हसी का मतलब है इबरानी भाषा में, छे हजार साथ सो ग्यारा, जिसका मतलब है साखाक, साखाक का मतलब है तुलाफ, ये भी हसी है, बट कौन सी वाली हसी, ये हसी है, मौक, मेक स्पोर्ट, यानि ये वो हसी है, जो हम मजाक करते हैं, किसी के साथ मजाक की हसी करते हैं, किसी को ठटा करते हैं, किसी का मजाक उडाते हैं, जब वो एक सत्रा साल का जवान लड़का एक छोटे से तीन साल के बच्चे की हसी करता हुआ दिखाई पड़ा और सारा ने उसे दूर से देखा कि वो हसी कर रहा है वो ठठा कर रहा है सम्थिंग जो गुड नहीं है आप कभी जो बड़े भाई बैन होते हैं छोटे को जब हसी करते खिलाते हैं वो एक अलग चीज है लेकिन ये वो हसी नहीं है दूसरी हसी मैंने आपको बता दी कौन सी थी जो प्रफुलित किया हसाया परमिश्वर ने उसे लाफ्टर दिया लेकिन ये वाली हसी जो थी ये मौक करने वाली थी ये हसी मजाक उराने वाली थी शेतानी हसी थी और बाईबल कहती है जब सारा ने ये हसी को देखा जब उसने इस हसी को देखा कि ये लड़का मेरे बच्चे के साथ हसी कर रहा है तो उसने अबराहम से कहा